तो अब आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट हमारी लाइफ स्ट्रीम हो रही है और बिल्कुल टेन एटी पी में हो रही है जैसे कि आप लोगों को में क्वालिटी दिखा देता हूं जब आप इसे लाइफ स्ट्रीम ऐसे करेंगे न वह फिर भी शो होगा आपका स्ट्रीम पर आपकी वीडियो चलेगी फुल स्क्रीन पर आपकी लाइफ स्ट्रीम होगी अब भी इस शो नहीं होगा तो आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देखना और एक-एक स्टेप्स को सही से समझना तो हलो गाइस वल्कम बैक टो अवर चैनल विडियो और आज की वीडियो बहुत जादा डिमांडिंग टॉपिक पर है हमारे कि हां हम लाइफ स्ट्रीम कैसे करते हैं अपने आइफोन में वह भी स्ट्रीम चैंप से और प्रोफेशनली बिलकुल एकदम तरीके से होती है जैसा आप पीसी से करते हैं वैसे ही इसमें फ प्रोफेशन्स भी थी कि भाई यह वाला अपडेट अगया इससे हमारा घ्लिच कर आए फेसकेम और फेसकेम हमारा बीच-बीच में लैक कर जाता है तो यह सारी प्रोब्लम्स का में सॉल्यूशन भी बताऊंगा एक्शली में मैंने अपना फोन भी फॉर्मेट करा है तो श चुके हैं अपने फोन की स्क्रीन पे और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मेरे पास है मेरा आइफोन से 2020 वरला वर्जन जो की है 64 GB में आपको इसा भी फोन अपना यूज कर सकते हैं और जिससे भी आप लाइव करना चाहते हैं तो मैं बेसिक से बिल्कुल बताना शुरू करूंगा क्योंकि मैंने भी अपना फोन फॉर्मेट करा था तो सारा मेरा डाटा जो है तो वोड़ गया था तो शुरू से मैं आपको समझाने वाला हूं कि हां बेसिक से इंस्टॉल करने से लेके प्रोफेशनली लाइव करने तक का मैथड मैं आप लोगों के साथ शेयर कर करने वाला हूं तो सबसे पहले आपको जाना होगा अपने अप स्टोर में और वहां जाके सर्च करना होगा स्ट्रीम चैंप तो स्ट्रीम चैंप हमने सर्च कर लिया है और काफिजादा लोग ओमलेट आर्केड को इतना प्रेफर नहीं करते क्योंकि भाई सची में उसमें जाधा दिकत है ऐस कंपेयरद त słu स्ट्रीम चैयंप और स्ट्रीम चैंप बहुत जवदा ईजी मेथट से हमारा लाइफ कर देता है तो इसे कर लेते हैं चल्ट टू इसे कर देते हैं और इसमें काफी जादा देखिया आपको पर मिशं वग्र fonts वागा तो सारी मैं आपको ब बताने वाला हूँ आपको तो आप वीडियो में continue बने रहना और अगर आपका एक भी step छूट गया तो आपको भाई दिक्कत आ जाएगी अपना live stream गन्ने में फिर बाद में मत कहना कि भाई मेरे में यह दिक्कत आ रही है यह दिक्कत आ रही है तो इसमें हम पहले कर देते हैं में शो कर देते हैं तो जैसे ही आप लोग बिल्कुल new अपना stream champ को install करेंगे तो आपके पास ऐसा interface शो होगा तो आप इसमें से किसी से भी sign in नहीं कर सकते है एक्चली में इसमें दो sign in करनी होती है एक या तो twitch से करनी होती है और दूसरी करनी होती है जिसमें हम stream करने वाले तो firstly हम कर देते हैं twitch से sign up आप अपना twitch के account बना सकते हैं actually में मेरा पहला बना हुआ है तो अपनी में इसमें details फिल कर देता हूं हमने अपना जो है twitch से login कर लिया है और login जैसे ही आप कर लेंगे तो उसके बाद आपको ऐसा interface होगा और मैंने इसमें actually में पहले सार अपने जो शेयर कर दूंगा description में में सारे आपको link डाल दूंगा जिससे आप download करके और अपने stream को बहतर दिखा सकते हैं तो आपको ऐसा interface होगा तो उसके बाद आपको करना क्या है इसमें थोड़ी बहुत customization करनी है जैसे कि आपको first में जाना है mode में इसमें दो mode दे रखके होता है third व वाले पर आप लोग को click कर देना है और done कर देना है तो done करने के बाद आपको देखिए ऐसा interface होगा same होगा लेकिन इसमें हमें utilities ज्यादा use करने के लिए मिलेंगी जैसे हम add कर सकते है इसमें कुछ भी कर सकते है add जैसे webcam होता है text होता है image होती है वो सब चीज है हम इसमें add कर सकते हैं इसकी help से और यह जो logo रहता है stream champ का यह आपको show होगा actually में paid version अगर आप लेंगे तो तो आपका यह logo show नहीं होगा और free वाला आप use करेंगे तो stream champ का जो logo है वो show होगा तो अब इसमें थोड़ी बहुत customization हम करते हैं जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यह full screen होई पड करनी होगी इसके size में तो size में customization करने के लिए पहले तो हम portrait mode में इसे थोड़ा पहुत चोटा कर देते हैं और चोटा ऐसे नहीं करना है कि हां direct size ऐसे कर देंगे नहीं अपने हिसाब से हम करेंगे जैसे 607 by 1080 है इसका default तो हम इसे थोड़ा सा नीचे से चोटा कर देंगे अप इसके लिए आप लोग जगा छोड़ दीजे तो मैंने इसे चोटा कर दिया है और अभी सिर्फ यह portrait में हुआ है तो इसमें भी आप लोग गलती कर देंगे कि भाई हमारा अब overlay set हो गया है ऐसा नहीं होगा जब आप इसे live stream ऐसे करेंगे ना वो फिर भी show होगा आपका full screen प आप लोटी है portrait orientation उसे आपको off करनी है और इसके बाद आप लोग देख सकते हैं इसमें पूरे में दिखाएगा अभी भी आपको समझ नहीं आएगा और अभी इसे नीचे से चोटा कर देते हैं अब आपका जो overlay होगा वो अब सही से दिखेगा और overlay add करना भी मैं सिखा इसे customize कर दिया है तो आप बात आती है इसमें हम क्या-क्या add कर सकते हैं तो add करने के लिए आप लोग सभी चीज़े add कर सकते हैं आप अपना webcam add कर सकते हैं आप customized text लिख सकते हैं इसमें आप अपनी कोई भी image लगा सकते हैं और इसमें जो features होते हैं YouTube के कि आपको जैसे कोई subscribe क करता है तो वो शोगा और कोई super chat करता है तो वो शोगा वो आप elements भी लगा सकते हैं इसमें तो चलिए अब सारे elements आपको लगा के दिखाते हैं कि हां कैसे कैसे लगते हैं तो firstly हम अपना इसमें करेंगे add overlay और overlay add करने के लिए सबसे पहले आपको इस screen पे जहां पे आपको दि चीज़ शोऊंगी इसमें webcam का भी शोगा image का भी शोगा तो आपको पहले लगाना है overlay तो overlay लगाने के लिए हम करेंगे add image पे click तो आपका जो भी overlay है जिस भी website से या जहां से भी आपने बनाया है या बनवाया है उसको आपको select कर लेना है तो select करने के बाद आपको एक यह ऐ देता हूं तो आप लोग देख सकते हैं आप focus बढ़िया से हो गया है और हमारा इसमें overlay आ चुका है अचली सेंटर में इस वजा से शोग हो रहा है मैंने कैप विंग website से बनाया था तो उसमें अपना उसका logo शो होता है कैप विंग खा तो इस वजा से मैंने इसे center में रखा और इसकी मैंने एक trick लगाई थी जिससे की हमारा logo बिल्कुल hide हो जाएगा stream champ के overlay लगाने के बाद तो अब इसे थोड़ा बहुत adjust कर देते हैं आप लोगों का तो वैसे ही adjust हो आएगा तो इसकी हम थोड़ी सी नीचे कर देते हैं और यह हमारा लग चुका है overlay तो जैसा कि आ tutorial बना दूंगा आप लोग कमेंट कर देना मेरे को या फिर इंस्टाग्राम पर डियम कर देना इस पर हमने अपना नाम लिख दिया है और इसे पहचानने में असानी होगी काफी जादा इमेजिस हो जाती है तो नाम लिखना बैठा रहता है एक option stream champ का जो logo होता है वह आपको इस वजा से मैंने जगा छोड़ दी थी अपने overlay में तो चलिए इसमें मैं आपको facecam भी लगा के दिखाता हूं कि हां मैं अपना facecam कैसे करता हूं और फिर उसके बाद दिखाएंगे आपको पूरा preview अपनी live stream का तो facecam करना इसमें बहुत easy है और आपको मैं बता देता हूं क कैसे करना है step-by-step जैसे आपको दिख रहा है इसी स्क्रीνεप आप लोग क्लिक करेंगे तो आपको add का option देख जाएगा तो add के option पर आप लोगों को क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद आपको शो को रहा होगा add webcam जैसा कि आपको देखन ऐखते है मेरे add वेबकम का option आ रहा ह है love to bottom left मैं मैंच आपना face cam रखता हूं तो मैं नीचे इसने साइट बताते हैं कि किस किस चीज कि आपको ज़रुरुत पड़ेगी अपने लिए तो face cam करने लिए आपको एक केंड्री फोन चाहिए होगा जिसका कि आपको kamera यूज मेट लेनाfähं मेर पास iPhone 5S था जिसका past Life stream में मैं अपना यूजज करता था लेकिन अब यह थोड़ा बहुत खराब हो गया अचलिया इसकी बैटरी बगैरा ड्रेन होगी यह ओन भी नहीं होता है तो यह phone बीचवीच में दिक्कत कर रहा है तो मैं इसका यूज नहीं करने वाला हूँ तो मैं यूज करने वाला हूँ अपने भाई का iPhone X और इस से हम करेंगे अपना webcam और आपको दिखाऊंगा कि कितना smooth अपना webcam चलता है stream champ की help से तो webcam करने के लिए आपको सबसे पहले इस remote control के जो option पे आ रहा है आपको उस पे क्लिक करना है और इसे on कर देना है और permissions जो भी आएंगी उसको allow कर देना है और remote pair code जो आ रहा है उसको आपको एक बार refresh कर देना है ये remote pair code आप लोग refresh कर सकते हैं जब भी आपका अगर webcam चलता नहीं है या फिर कोई भी इशू आता है आप लोग इसे refresh करिए और दुबारा code डा करके आप लोगों का वेबके मिलकुल परफेक्ट चलने लग जाएगा तो जो लोग beginners है उन लोगों को नहीं पता कि webcam इसमें कैसे करते हैं तो उन्हें बताते हैं सबसे पहले आप लोगों को इसका option on रख लेना है जैसा कि आपको दिख रहा है इसका option on है और एक बार आपक अब चैसे को दूसरे फोन में भीजना है जिससे आप webcam करना चाहते हैं और जिस फोन का आप लोग वेबकेम यूस करना चाहते हैं तो इस code को आप लोगों को देखे copy का option आ रहा है ये simply copied हो गया है अब इस code को को secondary फोन में भीज दिना हैं जिसका आप लोग केमरा यूस करने तो मैं अपना भेज देता हूं तो इनका काम अब यहां से खतमा हो गया है अब यह स्ट्रीम के अपने क्षी डीमा शाव्य है अब partialphone करने के संस्थू आप इस जाना है बैक हो दाने मेन Inhale और यहां पर आप लोगों को डिख रा है scenes scenes का जो option आ रहा है उस पे click कर देना है और इसमें 4 options दिखाते हैं तो हमें चाहिए starting soon आप लोग इस पे click कीजिए और आपका देखिए stream starting soon यह आ गया है आप लोग इने भी use कर सकते हैं नहीं तो आपको मेरी तरह अगर करना है तो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि कैसे करना है तो scenes पर जाएंगे हम लोग default वाले पर ही जाएंगे जिसमें हमारा ओगले वगारा सभी चीज है और इसमें करेंगे हम click और यहां से करेंगे हम add और add image पे click करेंगे तो add image पे click करने के बाद हम लोग अपनी choose कर लेंगे gif जो भी आप लोग stream is starting soon के लिए लेंगे तो stream is starting soon के लिए मैंने देखी है यह वाली gif ले ली है या फिर आप लोग इसे image भी कह सकते हैं तो image लेने के बाद हम लोग इसे नाम रख देते हैं stream is starting soon जिससे कि हमें इसकी पहचान रहे कि हाँ यह कौन सी image है तो इसका हमने नाम लिख दिया है और done कर देते हैं तो इससे हमें पता लग जाएगा कि हाँ हमारी stream starting soon की image कौन सी है तो अब हमारा सारा setup जो है हमने overlay भी लगा लिया है facecam का भी system add कर लिया है तो बात आती है कि हम इसे live करें कैसे तो live करने के लिए देखिए आपको 2-4 setting करनी होगी आपको तो जब आप main menu में आएंगे तो आपको 3 dot दिखेंगे इस पर आपको click कर लेना है और इसमें आपको account बगरा अपना दिखाएगा तो उस सबसे main अपनी settings पर आते है कि video resolution किस video resolution पर आपको stream करनी है आपका अगर बढ़िया internet connection है तो आप लोग 1080p पर जा सकते हैं अगर average है तो आप 720p पर भी कर सकते हैं मेरे पास wifi लग रहा है तो मैं इसमें कर लेता हूँ अपना 1080p तो हमने 1080p सेलेक्ट किया और जाएंगे back और बात आती है bitrate तो bitrate आप default ही रहन दे तो ही बहतर होगा और आपका ज्यादा बढ़िया internet है तो आप इसे minimize और maximize कर सकते हैं तो बात आती है हमारे frames per second की तो कितने frame rate में आप लोग stream करना जाते हैं तो मैं prefer करूँगा आपको 60 frame rate में आप लोग stream करें उसमें आप लोगों क स्मूथ streaming का experience में लेगा तो मैंने 60 सेलेक्ट कर रखा है settings में जाएंगे back तो इसके back करने के बाद आपको bitrate में जाना है bitrate आपको audio bitrate ऐसे ही रहने दे सकते हैं नहीं तो आप लोग इसे change भी कर सकते हैं 192kbps पर कर देता हूं इसको और हमें कुछ नहीं कुछ नहीं करना है अब आते हैं में अपनी setting पे तो में सेटिंग जो रहती है कि आप लोगों को stream किस पर करना है अगर आपको YouTube पर stream करना है तो आप YouTube पर भी कर सकते हैं आपको Facebook पर भी करना है तो Facebook पर भी कर सकते हैं तो मैं यहाँ पे अपना method जो यूज़ करूंगा आपना YouTube वाला तो YouTube वाला method यूज़ करने के लिए आप लोगों को ingest पे आपको click करना है और इसमें आप लोगों को add वाले option पे click करना है उपर अब बात आती है कि इसमें हमें details क्या-क्या फिल करनी है तो मेरे साथ आप लोग बने रही है और मैं step by step बताता हूं आपको क्या-क्या फिल करना है तो guys अब हम आचुके हैं अपनी computer screen पे और अब हम जाते हैं अपना go live वाले section पे यह method आप सेम अपना phone से भी कर सकते हैं desktop site पे आप लोग जैसे ही जाएंगे वहां पे भी आपको सेम method आपको शो हो जाएगा तो यहां आचुका है हमारा live stream का setup एक्चली मैं मेरे पास PC है तो मैं PC का use कर रहा हूं नहीं तो मैं phone का ही use करके आप लोगों को दिखा सकता था बात आते हैं इसमें details वगरा हमें क्या फिल करन है तो अब हम आते हैं अपने phone की screen इसमें हमें सबसे पहली चीज लिखनी है title तो title हम लिख देते हैं stream 1 तो stream 1 मैंने अपना stream का जो title है वो लिख दिया है अब बात आती है server URL में हम लोगों को क्या फिल करना है तो हम लोगों को desktop site पे phone में भी same चीज शो होती है और आपका PC प phone में भी कर सकते हैं अपना desktop site पे तो यह दोनों details आप लोगों को अपने stream champ में इसमें जो option दिखा रहा है इसमें आप लोगों को fill कर देता हूं और then मैं आप लोगों को दिखाता हूं further process क्या रहता है तो यह सारी details मैंने अपनी fill कर दी है मैं आप लोगों के साथ share नहीं कर रहा हूं लेकिन आप लोग अपनी details fill करके और इस पर यह एड का जो option आ रहा है आप लोग देख रहे हैं add पे click कर देना और यह आपका ingest add हो चुका है और यह आपकी stream बिल्कुल ready हो चुकी है अपना stream होने के लिए अब मैं बताता हूं कि इसको perfectly कैसे live करते हैं तो अब screen menu में आएंगे और आप लोगों को कुछ नहीं करना है अपना volume सेट करना है जितना भी volume आप stream पे देना चाहते हैं नीचे वाला microphone का है और उपर वाला अपना speaker का है जितनी भी आपकी internal audio रहेगी phone की तो हम इसे set कर लेते हैं अपना mic की आवास थोड़ी सी जादा कर देते है 140 के around कर देते हैं और अपना speaker की कर देते हैं 80% क्योंकि उसमें noise जादा आता है तो हमने इसे set कर लिया है अब तो live करने से पहले आप लोग make sure कर लें कि अपनी आपकी details जो हैं वो सही से fill होए हुई हैं और मैं तो कहूंगा कि भाई लोग आप private ही रखें पहले stream को check होने दे को microphone on करके stream करनी है तो आप लोग microphone on करके stream कर सकते हैं otherwise off कर सकते हैं मैंने अभी earphone नहीं लगा रख कि इस वजा से मैं off कर देता हूं और off करने के बाद start broadcast पे click कर देते हैं और broadcast start होने के बाद आप make sure करें अपने yt studio में जहां से भी आप लोग देखेंगे या फिर आप phone से द directly minimize कर देते हैं और अपना main जो है stream is starting soon का उसे कर देते हैं visible तो stream will be starting soon हमने इंट्रो अपना लगा दिया है अब वेट करते हैं अपना stream connect होनेगा तो वैस जैसारी आप लोग देख सकते हैं अब हमने अपना जो है game open कर लिया है और इसमें हमने लगा रखा था अपना stream is starting soon का overlay तो अधर हमारा game open हुए हुआ है और अधर हमारा stream is starting soon का overlay लगा हुआ है तो अब इसे जैसे हमें minimize करना हुआ हमने जैसे live stream बिल्कुल public कर दिया है तो इसे कैसे करेंगे तो main अपने stream champ में आओ और इस पे click करो stream is starting soon को visible बंद कर दो और आप आपका overlay वगारा सभी चीज आपक जैसा कि आप लोग देख सकते हो इसमें मैंने कर दिया है अधर भी दिखने लग गया हमारी perfect live stream होना शुरू होगी है और इसमें आपको quality देखने मिल जाएगी अपनी 1080p 60fps तो आप लोग समझ सकते हैं कि क्या quality रहने वाली है इसकी अब बिना किसी lag के तो यह हो गया है हमार अब बात आती है facecam की main हमारा रहता है facecam तो facecam को हमें कैसे करना है तो चलिए वो भी बता देता हूं कैसे करते हैं तो main आपको पहले अपनी stream start करनी है then ही आपका facecam वर्थ करेगा तो आपको 1.5 मिनट अपनी live stream को start कर देना है then उसके बाद ही facecam को add करना है तो चलिए अब मै पता देता हूं कैसे कैसे करना है तो बात आती है हमारा facecam करने की आप लोग देख सकते हो stream start है तो अब आपको secondary phone में जाना है जिसका आपको camera use करना है as a webcam तो उस phone में मैंने आपको code send कर वाया था तो वो code हम लोग देख लेते हैं तो आप लोग देख सकते हैं यह आज चुक कुछ नहीं करना है इस पर अपना जो copy करा हुआ code है उसे paste कर देना है और फिर इसे link कर देना है तो link करने के बाद आपको देखिए first option आता है कि आप लोग अपना facecam का resolution कैसा रखने वाले हैं तो मैं अपना prefer करता हूं 16 ratio 9 का तो इसे set करने के बाद आपको एक permission देनी होगी अपना camera की तो camera permission हम लोग दे देते हैं और camera कर देते है इनेवल तो अगर आपको चाहिए कि आपका webcam जो है वो back का होना चाहिए back camera यूज होना चाहिए तो back camera भी आप यहां से choose कर सकते हैं आपको front यूज करना है तो front कर सकते है back करना है तो back कर सकते हैं तो मैं prefer करूंगा कि आप लोग back camera यूज़ करें और इसका जो size रहता है वो 16 ratio 9 को यूज़ करें और फिर करना है connect to stream अब इस पर दिखा रहा है देखिए एकदम से connect हो चुका है तो connect हो जाने के बाद आप लोगों को सारी details यही से आ जाएगी और आप यहां से voice वगएर भी change कर सकते हैं लेकिन मैं prefer नहीं करूंगा कि आप लोग उसे change करें तो आप इसे कर लेते हैं landscape में जैसा कि आप लोग देख रहे हैं उसमें portrait में दिखा रहा है अब landscape में दिखाने के बाद आप लोग देख सकते हैं हमारा webcam बिल्कुल start हो जाएगा और अपना अब game हम open कर लेते हैं और webcam आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल perfect हमारी live stream हो रही है और बिल्कुल 1080p में हो रही है जैसा कि आप लोगों को में quality दिखा देता हूं यह 1080p में हमारी stream हो रही है तो मैं past live stream की और अब जो live stream है उनकी आप लोगों को description में link भी देदूंगा अगर आप लोगों को preview date में है तो उस webcam भी आप लोगों की internet पर depend करती है जितना बड़ी आपका internet होगा उतनी बड़ी आपको quality मिलेगी तो गाइस जैसा कि आपने देखा एक और step by step मैंने आप लोगों को बताया कि live stream को मैं कैसे करता हूं और professionals कैसे अपना live stream को manage करते हैं प्लस इतना smoothly कैसे live stream होती है तो सारी आप video में अपनी solve कर दी थी और अच्छा लगा हो वीडियो आप लोगों को तो please make sure to like make sure to subscribe तो अगर आप लोगों को कोई भी दिक्कत आती है live stream करने में तो आप लोग मेरे को instagram पर DM भी कर सकते हो या फिर आप लोग मेरे को comment में भी बता सकते हो तो मैं comment में भी reply दूंगा आपका और instagram पर भी मैं reply दूंगा आपको तो आप लोग बेज ही जगो के अपनी live stream को करिए और इस वीडियो से अगर help मिली हो तो जरूर जरूर से subscribe करना और मेरा stream preview देखने के लिए आप लोग बाकी प्रानी जितनी भी मेरी past live streams है वो आप लोग चेक कर सकते हैं प्लस अब हम regular live आ नेक्स्ट वीडियो में और अगर आप लोग की कोई नेक्स्ट वीडियो डिमांडिंग वीडियो है वो आप लोग कमेंट कर देना मैं नेक्स्ट डिमांडिंग वीडियो भी आप लोग की बना दूंगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टे क्या है